पर जिस तरह से ईडी ने कार्रवाई की, इसको लेकर भी सवाल उठ रहे हैं लगातार। पर यह तो गलत है कि अगर विपक्ष, इस देश में लोकतंत्र है, विपक्ष भी तो अपनी बात कह सकता है,
देखिए, जैसी हम हमने कहीं लोकतंत्र को कम करने की बात तो नहीं की, और आप भी हर व्यक्ति स्वतंत्र है।
लेकिन डराते हैं आप लोग एजेंसियों से।
आप मुझे एक बात बताइए, क्या अरविंद केजरीवाल जी अगर लोकतंत्र नहीं होता तो क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री बार बार बन पाए होते? ये तो लोकतंत्र के कारण ही संभव हो पाया है और लोकतांत्रिक मूल्यों के कारण ही हो पाया है। लेकिन लोकतंत्र में किसी व्यक्ति को, किसी पार्टी को या किसी संस्था को डकैती डालने की छूट तो नहीं है। हम लोग मालिक नहीं हो सकते। मैं मुख्यमंत्री प्रदेश का हूं, लेकिन मैं प्रदेश का मालिक नहीं हो सकता। मैं एक जनसेवक हूं, मैं एक कस्टोडियन मात्र हूं। अगर यह भाव मेरे मन में आएगा, मैं जो भी काम करूंगा नियम के अनुरूप करूंगा। अगर नियम विरुद्ध में कोई आचरण करता हूं तो मुझ पे भी वो कानून उतना ही लागू होता है जितना किसी अन्य पे लागू होता है। मैं कानून से ऊपर नहीं हो सकता हूं, हमेशा हमें ध्यान रखना होगा। और जैसी करनी वैसी भरनी। अन्ना हजारे जी का मैं बयान पढ़ रहा था, आप उनके बयान को देखें ना, उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा है, भाई जैसा किया है वैसे भर दिए, भर रहे हैं, तो कोई उसमें क्या कर सकता है।
जी, लेकिन लेकिन कि दिल्ली में आप लोग, आप लोगों का संगठन खड़ा नहीं हो पाया, आप लोग अरविंद केजरीवाल से लड़ नहीं पाया आम आदमी पार्टी से।
देखिए, वो अलग विषय है, कानून अपनी जगह काम कर रहा है और एजेंसी ईडी सरकार के अधीन नहीं, वो तो एक स्वतंत्र नियामक संस्था है, वो अपने अनुसार कार्य करने के लिए स्वतंत्र है, उस पर कोई लगाम थोड़े कसा जा रहा है। लेकिन अगर उसके पास कोई मामला है, उसके पास प्रमाण है, क्योंकि ये अंतिम निर्णय नहीं है, अंतिम निर्णय कोर्ट तक जाएगा, कोर्ट को तय करना है। लेकिन सवाल ये है कि कानून से ऊपर जब सरकार अपने आप को मानने लगती है या कोई पद पर बैठा हुआ व्यक्ति मानने लगता है, तो मुझे लगता है तब भी गड़बड़ होती है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।